आज की डेट में हमने देखा है अलग-अलग जगा चाहे वो कैफे हों, बस्टॉप्स हों, अलग-अलग रेस्टॉण्स हों, हम जाते हैं हमारी फोन की चार्जिंग नहीं होती और हमें अलग-अलग USB चार्जिंग पोर्ट्स तिक जाते हैं और हम बहुत conveniently उसको चार्ज कर ल आते हैं, ऐसा एक सेटप क्रियेट करते हैं अलग-अलग चार्जिंग स्पोर्ट्स में, खासकर जो पब्लिक हों, बिकार उनको पता है, पब्लिक चार्जिंग स्पोर्ट्स सबसे ज़्यादर easy target होता है, वो ऐसी जगाँ पर अपना malware सेट कर देते हैं, जिससे उनको पता ह जब आम जनता हमा जाएगी, अपना फोन चार्जिंग में लगाएगी, तो जो malware है, वो आपका data encrypt कर देगा, और उससे कहीं सारी, जिससे कहते हम, cybercrime कर सकते हैं, आपका data जा सकता है, आपके phone का पूरा access, इन cybercriminals को बहुत अराम से मिल सकता है, और सबसे मज़े की बात य जाएंगे, अपना फोन चार्ज करेंगे, आपको तो यह लगेगा कि मैं अपना फोन चार्ज कर रहा हूँ, लेकिन आपको यह पता नहीं लगेगा कि कब वो malware आपके phone में आ गया है, और कब cybercriminals को आपके phone का sensitive data का पूरा पूरा access मिल गया है, पहले चीज यह, दूसरा certain न हैं, जिसमें से मैं तीन आज discuss करूँगा, पहला ये कि आप, आपको यह सुनने में बहुत अजीब लगेगा, लेकिन आपके power banks जादा trusted हैं, रादर दन ये जो public hot spots होते हैं, जहां से आप charging कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि power bank तो आपका है, आप उसको handy रखिए, आप कभी भी, जैसे हम free wifi कहते हैं, free charging spots होते हैं, इन में कभी मत जाईए, क्योंकि यहां पर juice jacking होने के पूरे chance होते हैं, पहला ये, दूसरा, आप ये याद रखिए, कि आपका sensitive data आज बहुत vulnerable है, वो किसी के भी हाथ में जा सकता है, और कोई too good to be true situation हो, जैसे free charging spot is too good to be true situation है, सर्टी यही कहती है, कि जब तक आपको पूरी तरह इस बात की तसल्दी ना हो, confirmation ना हो, कि ये source, बिल्कुल जो है, safe source है, public source को हम safe source नहीं बोल सकते हैं, तो जो अगर आपको ये पता है, कि ये safe source है, अगर आपको office जाते हैं, वहाँ आपको पता है, charging spot एक safe zone है, safe space app आपकर सकते हैं, और तो कल को आप इसका शिकार बहुत आराम से बन सकते हैं, तो तीसरा सबसे महत्वपून यही होगा, कि आप जागरूत रहें, और इसी जरीया आप juice jacking से ज़रूर बच सकते हैं,